दो डेट के बीच में number of month की हम बात करेंगे पिछली वीडियो में बात की ते number of date की बड़ मैं जाना चाहता हूँ कि दोनों के बीच में कितने महीने हुए हैं तो इसके लिए आपको फॉर्मॉला लगाना है dated if का date difference का फॉर्मॉला इस पर्मॉला लिस्ट में नहीं आता है क्योंकि यह वामॉला होता है इसे स्टार्ट डेट और अन डेट और इंवर्टेड कवा में आप डाल देजिए महीने के लिए M और एंटर पेस कीजिए तो आपको number of month आ जाया कितना महीना हुआ है इसमें इस तरह की इंपोटिक वीड